Hello everyone, welcome to Tashu Academy banking and law. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज है जो आपको सुनना चाहिए, ध्यान से सुनना चाहिए। जो भी स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं बैंक के लीगल ऑफिसर की, तो यहाँ पर काफ़ी एग्जाम आने वाले मंथ में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी एग्जाम हैं लगभग उनके डेट की मैं बात करूंगा, कब किसके एग्जाम हो सकते हैं। और इस वीडियो में इंपॉर्टेंट एक्ट के बारे में बात करूंगा। 4 से 5 जो है आपके इंपॉर्टेंट एक्ट होंगे जो इस वीक आपको पढ़ने हैं। उसके बाद मैं प्रोफेशनल नॉलेज लॉ की क्लास इन एक्ट पर लेकर आऊंगा, ठीक है। और फिर आपसे वहां पर मैं पूछूंगा कि आपने क्या-क्या पढ़ा है, अगर आपको ये एक्ट पढ़ने में कोई प्रॉब्लम होती है, कैसे पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट इसमें हो सकते हैं। अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही है तो आप कमेंट में करके या व्हाट्सएप नंबर पर कमेंट करके आप मुझसे बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। तो यहाँ हम सबसे पहले बात करेंगे कौन-कौन से एग्जाम अभी होने वाले हैं। तो सबसे पहले होने वाला है bank of Maharashtra scale 2 का, जो आपके मई के लास्ट मंथ में होने की संभावना है। तो इसका जो नोटिफिकेशन होगा वो अप्रैल के लास्ट में या मई के फर्स्ट वीक में इनका नोटिफिकेशन रिलीज हो जाएगा, अगर मई के लास्ट में इनका एग्जाम होना है। तो सबसे पहले होगा बैंक ऑफ महाराष्ट्र के लॉ ऑफिसर स्केल 2 का एग्जाम। उसके बाद AIC लीगल का एग्जाम आपका होने वाला है। फॉर्म इसका पहले से भरा जा चुका है। इसका जो एग्जाम होना है वो भी अप्रैल लास्ट या मई में होने वाला है, ठीक है। इसका भी एग्जाम डेट आप मई ही मानकर चलिए, अप्रैल तो खत्म हो गया है, ठीक है, लगभग लगभग। तो अप्रैल में तो नहीं होना का, इसका मई के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में इसका एग्जाम हो सकता है। उसके बाद ECGC का लीगल जो आज की डेट में इसका नोटिफिकेशन आया है, ठीक है, इसका एग्जाम जुलाई के मंथ में होने वाला है, ठीक है। तो जुलाई के मंथ में ECGC का एग्जाम होगा। उसके बाद जो आपको एग्जाम मिलेगा वो मिलेगा आपको RRB law officer scale 2 का। इसमें 2 साल का एक्सपीरियंस मांगते हैं। तो जो भी स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल है तो वो अभी से पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए। RRB law officer scale 2 का जो एग्जाम होगा वो सितंबर मंथ में होगा, इसकी भी डेट अनाउंस कर दी गई है पहले से ही। उसके बाद आपको अक्टूबर और नवंबर के मंथ में SBI law manager scale 2 की एग्जाम डेट देखने को मिल सकती है। इस साल SBI की वैकेंसी आने की उम्मीद बहुत ज़्यादा है क्योंकि काफ़ी समय से आई नहीं है और SBI में भी काफ़ी पोस्ट लीगल के खाली भी हैं। तो यहाँ पर अक्टूबर से नवंबर के मंथ में आपको SBI की जो है एग्जाम डेट देखने को मिल सकती है। उसके बाद दिसंबर के लास्ट मंथ में IBPS SO law officer scale 1 की एग्जाम डेट IBPS के द्वारा पहले से भी अनाउंस कर दी गई है। तो यहाँ पर इतने सारे एग्जाम हैं जो इस ईयर होने वाले हैं। और यहाँ पर आपको एक बात और बता दें कि स्केल 2 की एक वैकेंसी आपको दिसंबर से पहले पहले आपको देखने को मिल सकती है। तो जो भी सीरियस कैंडिडेट है मैं उनसे ये कहना चाहूंगा कि अच्छे से मन लगाकर इस साल आप लोग पढ़ाई कर लीजिए और एक अपनी जॉब ले लीजिए।
तो 2023 में जो एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए भी वैकेंसी है और जो नॉन एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं उनके लिए भी वैकेंसी है। जो एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र का भी एग्जाम होने वाला है। उसके बाद RRB law officer scale two का भी दो साल का एक्सपीरियंस मांगते हैं, ये भी होने वाला है। उसके बाद SBI law manager की जो एग्जाम डेट अक्टूबर या नवंबर मंथ में हो सकती है, ये भी एक्सपीरियंस के लिए ये जॉब हो सकती है। बाकी नॉन एक्सपीरियंस के लिए आपका IBPS law officer scale one जो दिसंबर मंथ में होने वाला है, एक ECGC का है और एक AIC का है, ठीक है। तो ये नॉन एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए है और जो भी एक्सपीरियंस कैंडिडेट के हैं वो, यानी यहाँ पर दोनों लोगों के लिए वैकेंसी इस वर्ष आपको मिल सकती है। आप सभी स्टूडेंट से मेरी उम्मीद और आशा यही है कि आप लोग सीरियस होकर इस बार एग्जाम को देंगे और अत्यधिक सफलता के साथ आप इस एग्जाम में अपनी पहुंच को बनाएंगे। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से एक्ट आपको इस सप्ताह पढ़ने हैं और उस एक्ट को पढ़कर जो भी हमारा वीडियो होगा उसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे और वहां पे बहुत सारे प्रश्नों का उत्तर देंगे। तो इस वीक आपको इतने सारे एक्ट पढ़ने हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, one two three four five, total five act है और इस सप्ताह में आपको पढ़ने हैं। ऐसा नहीं कि आपका पढ़ा नहीं हुआ है, जिन भी स्टूडेंट का पहले से नहीं पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो जो भी एक्ट उनका पढ़ा है उसको रिवीजन करके जो भी क्वेश्चन उस एक्ट का होगा उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बाकी अगर नहीं पढ़ा हुआ है तो आप अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। तो सबसे पहला एक्ट जो है सरफेसी एक्ट आपको पढ़ना है, आईबीसी आपको पढ़ना है, एनआई एक्ट आपको पढ़ना है, आरटीआई एक्ट आपको पढ़ना है, कंज्यूमर एक्ट आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये पांच एक्ट इस सप्ताह आपको पढ़ के खत्म करने हैं। आपका एक टारगेट होना चाहिए। अगर आपने अपना टाइम टेबल और टारगेट दोनों सेट कर रखा है तो आप बहुत अच्छे से अपने जितने भी सिलेबस हैं जो एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से वो आप पूरा प्रिपेयर कर लेंगे। यहाँ पर ये टोटल फाइव एक्ट हैं जो इस वीक आपको ये पढ़ने हैं। यहाँ पर कुछ एक्ट हैं जिनके फुल फॉर्म हैं, अगर आपको पता है तो जैसे सरफेसी का फुल फॉर्म, आईबीसी का फुल फॉर्म, एनआई का फुल फॉर्म, आरटीआई का फुल फॉर्म, इनका फुल फॉर्म और इनका ईयर, ठीक है, किस एक्ट का ये, किस ईयर का ये एक्ट है, ये कमेंट में करके आप जरूर बता दीजिएगा। तो इस एक्ट को इस सप्ताह पढ़िए, तब तक मैं इनमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को एमसीक्यू फॉर्म में प्रिपेयर करूंगा, जो भी आपके एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अभी मैंने जो है पेड पीडीएफ जो भी स्टूडेंट हमारे लिए थे CBI law officer scale two में, यानी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के Law officer scale two में, उसमें ट्वेंटी क्वेश्चन पूछा गया था प्रोफेशनल नॉलेज लॉ का, जिसमें से सिक्सटीन क्वेश्चन हमारे ही पीडीएफ से थे, एकदम सेम टू सेम। तो जो भी कोशिश हमारी रहती है कि जो भी आपका एग्जाम पैटर्न है, जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं उसी से मिलता जुलता आपका ये क्वेश्चन हो, चाहे एमसीक्यू फॉर्म में हो, चाहे पेड पीडीएफ में हो, या जो आपका मॉक टेस्ट हो, ठीक है। तो ये मेरी पूरी कोशिश रहती है कि इस तरह से आपको हेल्प मिले। तो यहाँ पर इसके फुल फॉर्म कर दीजिएगा, ठीक है, लिख दीजिएगा, इनके ईयर लिख दीजिएगा, और इस सप्ताह आप इस एक्ट को पढ़िए। बाकी मैं एमसीक्यू प्रिपेयर कर रहा हूं, एक हफ्ते के अंदर आपको इससे रिलेटेड आपको कुछ ना कुछ वीडियो मिलेगा। तब तक के लिए आप पढ़ाई करिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all. Thank you for watching. Like share subscribe जरूर कर लीजिएगा।